तो अगले दो दिन में है एनवीडिया की अर्निंग और इसी वजह से आज सुबह सुबह हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। सो, यहाँ पे 20 तारीख को एनवीडिया की अर्निंग है और काफ़ी सारे वीडियोस में, काफ़ी सारे ट्वीट्स में आपने देख लिया होगा कि ai coins भाई पंप करेंगे, विच इज़ वेरी ऑब्वियस कि एनवीडिया की अर्निंग अगर अच्छी आती है तो वहाँ पे ai coins PUMP करेंगे। But is it really true? तो यहाँ पे वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉइन देने के साथ साथ बहुत सारी लर्निंग देना आपको इंपॉर्टेंट है। अगर आप मेरी वीडियो को लर्निंग की तरह यूज़ करोगे तो बहुत पैसे कमाओगे, वरना आप अगर सिर्फ कॉल के लिए आए हो तो शायद हमारा चैनल आपको पसंद आए। बट जिन लोगों को सीखने का मतलब है, जिन लोगों को मन है सीखने के कुछ करने का, जिन लोगों को मन है बड़ा पैसा बनाने का, उनके लिए हमारी वीडियो परफेक्ट रहती है। तो आज हम आपको बताएंगे एक ए आई plus DePIN coin, the only one with real business. आपको ये चीज़ आज समझ आ जाएगी कि कैसे मैं इस कॉइन पे क्यों इतना बुलिश हूँ, ठीक है। bitcoin का चार्ट बताऊंगा, क्या यहाँ पे बहुत जल्दी एक क्रैश आने वाला है, शॉर्ट कर देना चाहिए, bull run over, bear pattern, सब कुछ चीज़ें समझाऊंगा आपको हो क्या रहा है एग्जैक्टली, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात करेंगे, 90% ग्रीड पे हैं हम। जब भी ऐसा देखा गया है तो यहाँ पे डर वाला माहौल बन जाता है कि भाई इतनी ग्रीड है। और बहुत सारे लोग पूछ भी रहे थे पास्ट वीडियो के कमेंट्स में, sir fear and greed index is on 90, आपको क्या लगता है, क्या आपको वरीड होना चाहिए, क्या चार्ट्स यहाँ पे काम नहीं करते, न्यूज़ काम करती है, न्यूज़ से पैसा बनता है? ये भी मैं आज आपको दिखा दूंगा कि किस तरीके से ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा गलत है कि काफ़ी सारे लोग सोचते हैं crypto में चार्ट काम नहीं करते। तो मेरे भाई अगर आप 3 से 4 साल दे चुके हो crypto में, ठीक है, और आप अभी भी यही माइंडसेट लेके बैठे हो तो मुश्किल हो जाएगा आपके लिए बहुत ज़्यादा। और अगर आप नए हो तो अपना माइंडसेट चेंज करो, चीज़ों को बैक टेस्ट करो and you will know that what you are doing. यहाँ पे बताऊंगा एक big bull breakout chart, 1000% rally हो सकता है इनकमिंग है, क्योंकि यहाँ पे चार्ट्स, स्टैट्स एंड फैक्टर्स ऐसा बताते हैं, ठीक है। तो जो भी चीज़ मैं आपको देता हूँ, हवा में बात कोई भी नहीं करता हूँ, पूरे फैक्ट्स बताता हूँ आपको। अगर आपको ai coins के, मैं बोलूँगा लो कैप्स में इंटरेस्ट है, अगर आपको इंटरेस्ट है ब्रेकआउट्स पकड़ने में, अगर आपको इंटरेस्ट है सीखने में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो अगर अच्छी लगती है आपको, जो कि लगेगी लगेगी क्योंकि डेटा आपको मिल रहा है, कुछ सीखा आपने तो लाइक करे बिना मत जाइएगा, ठीक है। चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि ऐसी वीडियोस आपको कम ही मिलेंगी। सो यहाँ पे सबसे पहले तो जाके नीचे दिए गए लिंक से TWITTER को फॉलो कर लेना, क्योंकि बहुत सारे चार्ट्स मैं ऐसे डालता हूँ यहाँ पे जो मैं आपको नहीं दे पाऊँगा यूट्यूब पे। बहुत सारे लो कैप ai coins मैं यहीं पे अपडेट करूँगा। देखो वीडियो मैं सब चीज़ों की नहीं बना सकता ड्यू टू टाइम इशू, और बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ पे देता हूँ जो आपके काम आएगी। सबसे पहले बात करेंगे हम बीटीसी की। सो बीटीसी में एक चीज़ मुझे दिखती है, हम आ गए भाई 2023 के नवंबर में, ठीक है। सो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, bitcoin जा रहा है साइडवेज एंड अप, ठीक है ना, bitcoin जा रहा है sideways and up after a big pump. यहाँ पे था बुल ब्रेकआउट लेवल 29,000 पे, ये फिब के थ्रू हमने निकाला था, पास में समझा चुका हूँ। सो जाता रहा जाता रहा जाता रहा, और इस रेंज में ना लोगों ने बहुत ज़्यादा गलती करी, इस रेंज में लोग इसको शॉर्ट करते चले गए, ठीक है। क्योंकि क्या होता है जब बियर मार्केट चल रही होती है ना भाई, जब ऐसे क्रैश चल रहे होते तो क्रैशेस के बाद ये सेम टाइम था जिस टाइम से हम निकले हैं। Sideways and boring and alts bleeding everything was same. So लोगों को यही फीलिंग आती रहती है और उसके बाद वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते पंप को। ये मैंने पास्ट में भी कई बार समझा है और यही सेम चीज़ मुझे दिखती है यहाँ पे चार्ट पे नवंबर के। देखो आपको शॉर्ट करना है, पैसे कमाने हैं, कोई गलत चीज़ नहीं है, शॉर्ट करो, बट किसी भी ऐसे बंदे की कॉल मत ले लेना जो आपको रेक्ट कर दे। लोग मैंने देखा है TWITTER पर, मैं देखता रहता हूँ, नाम तो किसी का लूँगा नहीं, लोग आते हैं फ्लेक्स करने के लिए शॉर्ट देते हैं कि शॉर्ट कर दिया मैंने। अभी एक बंदे ने थोड़े टाइम पहले ही सोलाना को शॉर्ट कर रखा था, 126 का उसका वो था स्टॉप लॉस, 135, 134, 140 कुछ चला गया सोलाना का। तो फ़ायदा क्या हुआ उसको, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, हो सकता है उसने किया भी ना हो, पर आप तो रेक्ट हो गए। अब सेम पैटर्न नवंबर में यहाँ भी आपको दिख रहा है ना, ऐसा ही दिख रहा है। अब लोग यहाँ पे आपको बताएंगे बेरिश डाइवर्जेंस ये वो, यहाँ पे भी सब कुछ बन रहा था, बट उसके बाद पंप होता चला गया। सो डोंट शॉर्ट ब्लाइंडली, अगर आपको काम करना आता है तो शॉर्ट करो। Don't sell your long term holdings कि भाई किसी ने बोल दिया क्रैश आएगा, आपने लॉन्ग टर्म होल्डिंग बेच दी कि नीचे ले लूँगा, ऐसा आप कर पाओ ऐसा मुश्किल होता है। मतलब 100 में से एक बार ही ऐसा चांस होगा, एक आध ही बंदा होगा जो कर लेगा। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई आप बहुत ज़्यादा ग्रीडी हो, आप ये नहीं देख रहे हो कि जो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स है वो 83 पे चल रहा है, which is very dangerous. I agree with you कि मैं बहुत ज़्यादा ग्रीडी हूँ, क्योंकि यहाँ पे ग्रीडी रहना भी सही रहेगा, क्योंकि अगर आप पास का डेटा देखते हो, मुझे पता है कि फियर एंड ग्रीड इंडेक्स है, आज ही मैंने TWITTER पर अपडेट किया है सुबह सुबह, तो मैं आपके लिए ऐसे फैक्ट्स एंड स्टैट्स ढूंढता रहता हूँ, TWITTER पर डालता रहता हूँ। I don't know किसी ने आपको बताया कि नहीं बताया, पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि पास की बुल रन की अगर आप रैली देखते हो, जो कि 2 नवंबर से लेकर 2 मार्च तक की हमने गिनी है, तो 2 नवंबर से लेकर 2 मार्च तक जो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स है वो ग्रीड में ही था, ठीक है। यहाँ पे मैक्स ग्रीड में चल रहा था मार्केट और पंप भी हो रहा था, तो ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे डंप आ गया। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब बात आती है कि क्या सिर्फ न्यूज़ काम करती है, तो मैंने बहुत टाइम पहले, आप यहाँ पे देख सकते हो मई में, ठीक है, मैंने बोला था एनवीडिया की अर्निंग है अगले महीने, I am bullish on render 2, क्योंकि रेंडर की बहुत हाई बन रही थी उस टाइम पे। बट अगर आप कोरिलेशन ढूंढने की कोशिश करोगे ना रेंडर और एनवीडिया के चार्ट में, तो ऐसा नहीं है, ठीक है, कि अर्निंग आई और रेंडर भागा। कई बार भाई एनवीडिया पंप हुआ, रेंडर नहीं पंप हुआ, ठीक है। मैंने काफ़ी पहले ये बात समझा दी थी, बहुत सारे लोग फोमो कर रहे थे, लॉन्ग्स खोल के बैठे थे एनवीडिया की अर्निंग पे, और जैसे ही अर्निंग आई थी यहाँ पे ड्रॉप आ गया था 10% का रेंडर में। 10% का ड्रॉप समझते हो, टेन एक्स की लीवरेज में पूरा अमाउंट उड़ जाएगा। तो थोड़ा सा सोच समझ के और ध्यान से काम करने की जरूरत है। आज का कॉइन है रेंडर। बहुत सारे लोग बोलेंगे सर रेंडर मत बताया करो, रेंडर ना बहुत बड़ा कॉइन है। छोटे कॉइन भी मैं आपको बताता हूँ, आपको पता है अच्छे से जो लोग फॉलो करते हैं, हम छोटे कॉइन्स पे ब्रेकआउट भी लेते हैं और बहुत सारे लोग पैसा बना भी रहे हैं। नीचे पास कमेंट्स में आप देख सकते हैं पास वीडियो की। बट आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, जो लोग सोचते हैं ना कि रेंडर एक बहुत बड़ा कॉइन है, पंप नहीं होगा, तो मैं आपको बता दूँ फिर आप crypto के बारे में अभी तक समझे नहीं हो, क्योंकि यहाँ पे सोलाना, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको 2023 में अक्टूबर में, जहाँ से सोलाना काफ़ी ज़्यादा बड़ा हुआ है, आठ बिलियन डॉलर की मार्केट कैप पे था और आठ बिलियन से आज हम पहुँच चुके हैं 112 बिलियन पे, ठीक है। तो जब सोलाना जैसा कॉइन पंप हो सकता है तो रेंडर के पंप होने में मार्केट कैप का कोई भी दिक्कत नहीं रहेगा। एक तो इसकी हाइप बहुत लो रही पिछले पास टाइम में विच इज़ वेरी गुड और मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ तो मैं चार्ट को हमेशा फेवर करता हूँ। मैंने ये बोल दिया कि this is the only A I and DePIN coin which has a real use case ऐसा मैंने बोल दिया। देखो ऑल दो स्पेकुलेशन में बुलरन के अंदर सब पंप हो जाएगा। अब जब बात आती है ना रियल यूज़ केस की तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं जब रेंडर के बारे में सुनते हैं। ऑल जो पुरानी कम्युनिटी है, उनको बहुत अच्छे से नॉलेज है कि वो क्या ट्रेड कर रहे हैं, क्या होल्ड कर रहे हैं राइट सो यहाँ पे बहुत सारे डीपिन प्रोजेक्ट हैं, उनका सिर्फ क्या यूज़ केस है कि भाई जीपीयू ले लो, दे दो, इनका ये यूज़ केस नहीं है। अगर आप जाते हो एप्पल की वेबसाइट पे, एप्पल सबको पता है, एप्पल का सबसे महंगा प्रोजेक्ट प्रोडक्ट जो है वो है मैक प्रो, ठीक है, सात लाख रुपए का कंप्यूटर है, ठीक है। सात लाख के कंप्यूटर में आप नीचे जाते हो, थोड़ा सा नीचे, तो सबसे पहली चीज़ आपको पढ़ने में क्या मिलती है कि हमारा कंप्यूटर जो है वो इतना पावरफुल है कि वो O T O Y Octane X से यहाँ पे seven point six X faster speed से रेंडरिंग करता है। तो rendering is the job. Rendering आपको समझना पड़ेगा, it is a business. Crypto ऊपर जाए नीचे जाए चलेगा ही चलेगा। और इनका जो सॉफ्टवेयर है वो crypto के प्राइस से अफेक्टेड नहीं है कि मार्केट में लोग हैं कि नहीं है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जिनको रेंडरिंग करनी है, जिनको मूवी बनानी है, वो रेंडरिंग करेंगे। इनका बेस सॉफ्टवेयर है O T O Y. So that's why I am bullish on render. इसको और ईजी शब्दों में आपको समझाऊँ तो ये ना काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर आते हैं वेब थ्री स्पेस में, हमारे crypto स्पेस में, जो बोलते हैं भाई हम गूगल से बढ़िया हैं, हम फेसबुक से बढ़िया हैं। ये ऐसा कुछ नहीं कह रहे। रेंडरिंग के बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, like Blender is there, Unreal Engine is there. आप गेम खेलते हो, आप मूवीज़ देखते हो, आप वी एफ एक्स देखते हो, सब चीज़ें इन चीज़ों पर बनती है और बहुत कॉमन चीज़ें हैं, कॉमन प्रैक्टिसेस हैं। सो जो आर्टिस्ट हैं उनके लिए है ये, जो थ्री डी डिज़ाइनर्स हैं उनके लिए, और प्रोफेशनल लेवल पे बहुत बड़े लेवल पे रेंडर यहाँ पे यूज़ होता है। कैसे यूज़ होता है, क्यों यूज़ होता है? क्योंकि रेंडर ये नहीं बोलता कि हमारे पास आके रेंडरिंग करो, रेंडर बोलता है कि हमारा प्लगइन लगा लो, आपका जो काम छः घंटे में दस घंटे में होना है हम पंद्रह मिनट में कर देंगे। जिस काम के लिए आपको दस लाख के कंप्यूटर की ज़रूरत है, बीस लाख के कंप्यूटर की ज़रूरत है, आप वो एक लैपटॉप से भी कर सकते हो हमारे प्लगइन से रेंडर, ठीक है। तो मैंने आपको ईजी वर्ड्स में समझा दिया। बहुत सारे लोग बेवकूफ़ी करते हैं कि आई ओ डॉट नेट और फ्लुएंस से कंपेयर करते थे रेंडर को कि भाई रेंडर कौन लेगा, फ्लुएंस लेंगे, तेरह मिलियन का रेंडर की मार्केट कैप पे चला जाएगा तो मज़े आ जाएंगे। वो सब चीज़ें अच्छी है स्पेकुलेशन करना। ये दोनों कॉइन मेरी वॉच लिस्ट में, आई ओ डॉट नेट का तो बहुत बड़ा बैग मैंने रिसेंटली लिया ही था आपके सामने, ठीक है। फ्लुएंस को भी मैं वॉच लिस्ट में रखता हूँ, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप सोचोगे कि इनका इनका यूज़ केस बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, दोनों चीज़ें बहुत बहुत ज़्यादा अलग हैं, तो आप कंपेयर नहीं कर सकते। अब आते हैं सीधे सीधे चार्ट पे, जो कि है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि चार्ट पे क्या हो रहा है। देखो भाई, आप ना बहुत अर्ली हो मेरे हिसाब से, कितना अर्ली हो मैं बताता हूँ सिंपल वे में, और आपको ब्रेकआउट भी समझा दूंगा आप कहाँ पे आपको मिलेगा। ऑल्दो ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है। जो पहले से वीडियोस देख रहे हैं वो तो यहाँ पे प्रॉफिट में भी होंगे। काफ़ी लोगों ने हमारे साथ अगस्त में डिब्बी बाई करी थी, मेरी लास्ट बाइंग अगस्त में ही थी, सितंबर में मैंने बाइंग नहीं करी थी क्योंकि पैसे खत्म हो गए थे अगस्त के बाद, काफ़ी हद तक तो नहीं कर पाए थे। हम यहाँ पर लगाएंगे अपना सेटअप, और देखो अब मैं आपको सिमिलैरिटीज़ दिखाता हूँ।
ये है E M A thirty four का क्रॉस थ्री डे टाइम फ्रेम पे, ये है E M A thirty four का क्रॉस, ठीक है जी। ये है स्नाइपर का cross three day time frame में, ठीक है जी। ये है स्नाइपर का क्रॉस, ठीक है। कितना पंप आया था मैं मार्क कर दूँ आपके लिए स्नाइपर का क्रॉस, यहाँ पे मार्क कर दूँ, ठीक है। तो मैं आपको समझाऊंगा एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर आप समझ जाओगे ना दोस्त इस चीज़ को, तो कभी भी इग्नोर नहीं करोगे टेक्निकल एनालिसिस को, ठीक है। ये रहा स्नाइपर का cross in three day time frame, ठीक है जी। और हमें मिला था यहाँ पे, और गन पाउडर भी पूरा सपोर्ट कर रहा है नीचे स्नाइपर पे। Sniper is a private indicator, ये आपको सर्च करने से नहीं मिलेगा, this is only available on private circle, जिसकी डिटेल आपको TELEGRAM में पिन मिल जाएगी। बहुत सारे memecoins मुझे मन है ट्रेड करने का, तीस से चालीस मीम कॉइन पर मैं काम कर रहा हूँ, उसमें दस आपको दे दूंगा अपने TELEGRAM में। TELEGRAM का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, चार्ट्स भी शेयर कर दूंगा TWITTER पर, तो दोनों जगह ज्वाइन कर लेना OFFICIAL LINK से ही, क्योंकि बाकी जगह तो स्कैमर्स बैठे हैं। तो this was a seven hundred percent pump, seven hundred percent pump, ठीक है ना, सात सौ परसेंट का पंप है ये। आप ऐसी जगह बैठे हो जहाँ से लास्ट टाइम सात सौ परसेंट का पंप आया था। ओके, कैन बी लेसर, मतलब आठ सौ परसेंट का पंप था, इस बार हो सकता है पाँच सौ परसेंट का आ जाए, राइट। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना। अब मैं आपको बता देता हूँ, बुल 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 नहीं, बुल बुल तो बर्ड हो गई, बिग बुल ब्रेकआउट बताता हूँ। सबसे पहले तो हम रेजिस्टेंस पे, तो बी अ लिटिल केयरफुल, ये रेजिस्टेंस टूटेगी तो ही तो मज़ा आएगा, है ना। सो इसको मार्क कर लेते हैं resistance, this is the resistance zone, ठीक है। ये रहा ब्रेकआउट पॉइंट सेवन पॉइंट टू वन। वैसे तो लेट आप हो चुके हो, क्योंकि इसका बुल ब्रेकआउट जो था, जो मैं आपको हर वीडियो में हर कॉइन का देता हूँ, वो था लगभग लगभग यहाँ पे दोस्त, ठीक है। सो अब जब भी हम किसी चीज़ को देखते हैं, ये तो बुल ब्रेकआउट था, अब तो निकल गया तो क्या बताना है, है ना। फाइव पॉइंट एट पे था, हमने अपडेट किया था कई जगह पे, कई लोगों ने पकड़ भी लिया होगा, ठीक है। सो अब आप बोलोगे सर अब तो हो गया, अब क्या करें, तो भाई फिब यूज़ करो, बॉटम से लेकर टॉप तक खींचो, अगर यहाँ रेजिस्टेंस पर होता है तो ये होगा आपके लिए मौका रेंडर का। आएगा कि नहीं आएगा डोंट नो, बट एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट मैं दिखाता हूँ आपको वीकली चार्ट में। वीकली चार्ट में कुछ ऐसा हुआ है जो भाई मुझे बड़ा एक्साइटिंग लगता है, अमेजिंग लगता है, और उस चीज़ को मैं ना कभी इग्नोर नहीं करता हूँ, और मैं हमेशा पैसे बनाए कई सारे कॉइन्स में। इसमें अभी दिखाता हूँ कितनी पावर है इस चीज़ में, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्नाइपर ने भी क्रॉस किया, और जो नीचे गन पाउडर है ना वो एटीन परसेंट की रेंज से ऊपर जा रहा है। This is a very very big thing, this is a very very big thing. अब आप बोलना मत कि भाई पंप होने में बताया, TWITTER ज्वाइन कर लोगे ना तो पता लग जाएगा कितनी बार बताया और कब बताया। यहाँ पे निकला था एटीन परसेंट पे, यहाँ पे निकला था। मार्क करूँ कितने कितने पंप आए थे। अगर आपने पहला पंप पकड़ लिया होता ना ये वाला, चलो ये तो पुरानी बात हो गई थोड़ी, आगे बात करते हैं। फिर आपको ये चीज़ दिखा देते हैं, राइट। ये तो डंप था क्योंकि यहाँ तो डंप हो रहा था, ये जो गन पाउडर है ये डंप मूव में है, बट ये पंप मूव में आ रहा है। तो दो बार ऐसा हुआ, ठीक है जी। यहाँ पे आप देख लो मूव कितना मूव आया था जहाँ से मार्क कर रखा है मैंने। और E M A thirty four का सपोर्ट मिलेगा, E M A thirty four मैंने आपको पढ़ाई रखी है, one twenty nine percent, one ninety two percent basically. And यहाँ से कितना पंप आया था, कई हफ्ते तक पंप होता चला गया था दो सौ परसेंट। और आपने पहले ही मूव पकड़ लिया होता है यहाँ पे दोस्त, तो आपके लिए सीधे सीधा सात सौ आठ सौ परसेंट जो मैंने आपको थ्री डे टाइम फ्रेम पे बताया। अब यहाँ पे बिग बिग बुल ब्रेकआउट कब आएगा? जब रेंडर अपना ऑल टाइम हाई तोड़ देगा, ठीक है। तो यहाँ से लेंगे फिब, यहाँ से यहाँ तक स्ट्रेच करेंगे, थोड़ा सा हम इंडिकेटर को अब हटा देते हैं, ठीक है। इंडिकेटर की पावर अभी समझाऊंगा मैं आपको, ऐसा नहीं है कि सिर्फ रेंडर पे दिखा दिया, मैं दिखाऊंगा कि कितनी पावर होती है, कितनी चलती है। सो मैंने यहाँ पे एनवीडिया की न्यूज़ तो सभी बोलेंगे, मैंने चार्ट को देख के वीडियो बनाई है, right. News is very important और बुल रन में न्यूज़ काम भी कर सकते हो। This is the bull breakout. आप ये मत सोचो आप लेट हो दोस्त, क्योंकि ना जब 10 से निकल जाएगा, 28 29 30 40 पहुंच जाएगा, तब बहुत दुनिया होगी खरीदने वाली। आप थोड़ा सा अर्ली हो जाओगे तो टाइम में आपको सही रहेगा। रेजिस्टेंस मैंने आपको मार्क कर दी, सपोर्ट अभी बना नहीं सकते क्योंकि ऐसी कैंडल पे सपोर्ट कैसे बनाएंगे। So this is a big range. Daily time frame पे देखते हैं, this is one of the last I will say resistance. उसके बाद सीधी राइट है यहाँ पे 7.8 से 10 की, 10 तोड़ दिया दोस्त तो फिर न्यू ऑल टाइम हाइज है। 10 के ऊपर सस्टेन करना रेंडर का बहुत इंपॉर्टेंट है in the bigger time frames. मैंने आपको बता दिया बहुत ज़्यादा बुलिश है। अब जो मेरे ट्रेडर फ्रेंड्स हैं वो यहाँ पे कर लेंगे काम, मुझे पता है। 4 आवर देखूँ, आपको सुबह वीडियो मिल रही है तो कुछ तो फ़ायदा उठाएं। क्या दिख रहा है यहाँ पे? रेंज। रेंज को कैसे ट्रेड करते हैं? बॉक्स बनाया 4 आवर में, ठीक है ना दोस्त। रेंज तोड़ेगी ना जब यहाँ से 1.5 पे, खुद बनाना पड़ेगा, ठीक है, और तोड़ेगी तो ब्रेकआउट ले लेना, यहाँ अच्छा ब्रेकआउट आपको मिल जाएगा। अब भाई आपने बोला कि वीकली टाइम फ्रेम में रेंडर बहुत बुलिश है, और आप हमें समझाओ कैसे बुलिश है भाई साहब, हमें ये चीज़ समझा दो। और कभी भी जब आप कोई ब्रेकआउट ले रहे होते हो ना दोस्त, कभी भी ब्रेकआउट ले रहे हो तो डिविएशन से बचा करो। डिविएशन होती है कि ब्रेकआउट पॉइंट से ऊपर जाना और नीचे आ जाना, ठीक है। सो अब मैं आपको दिखाता हूँ वीकली स्नाइपर की पावर। मैं B T C U S D chart देखना चाहूँगा किसी और एक्सचेंज का जिस पर मैं चार्टिंग नहीं करता, जो थोड़ा क्लियर हो, coin base. So okay, coin base पे भी हमने काफ़ी सारी चीज़ें बना रखी हैं। Let's delete all the things, right. अब वीकली है, ये रहा। मैंने जो आपको बात बोली वो गन पाउडर वाली, कितना उसकी अहमियत है। काफ़ी सारे लोग मजाक उड़ाते हैं नीचे आके, फिर उनका मजाक उड़ जाता है थोड़े टाइम में। हाँ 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 गन पाउडर, हाँ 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 ले भाई, हाँ हाँ हाँ, क्या बोल सकते हैं। <laughs> तो यहाँ पे हुआ था, रिसेंट का बताता हूँ, पीछे की बातें छोड़ो, तो रिसेंट का बताता हूँ। हमारे ग्रुप में तो भाई प्राइवेट सर्वर में तो बहुत पैसा छापा है लोगों ने, क्योंकि हम बेरिश थे ही नहीं, कहीं भी किसी ने शॉर्ट करके फसावट नहीं करी, ठीक है ना। So this is the point what I am saying you should be careful about. यहाँ पे निकला था ना, यहाँ पे अब ट्रेंड में चला गया था गन पाउडर, है ना। सो ऐसे ही एरिया से निकल रहा है। मैंने मार्क किया, उसके बाद देख लेना कितना पंप है, ठीक है। ये आप मार्क कर लो, 68 से यहाँ पहुँच चुका है, bitcoin है ये, नाइन्टी टू थाउजेंड डॉलर्स तक गया, ninety three thousand, ninety two thousand dollars, ninety three thousand dollars तक गया। तो आप इग्नोर मत करो इन चीज़ों को। रेंडर के चार्ट पर ध्यान दो, आपको ट्रेड मिलेगा। Obviously for holding my someone might think कि वी आर लेट. मेरी कम्युनिटी ने भर के भर रखा है, मैं आपको बता रहा हूँ चार्ट सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे लगा, इसलिए इसकी वीडियो बनाई है। ऐसे बहुत सारे लो कैप के भी चार्ट है मेरे पास। मैंने आपको एक्सप्लेन किया रियल बिजनेस, मैंने आपको बताया फियर एंड ग्रीड का गेम, मैंने आपको बताया सेटअप क्या कह रहा है, मैंने आपको बताया कि बिग बुल ब्रेकआउट कहाँ है। तो थोड़ा सा ध्यान दोगे तो पैसा बहुत बनाओगे, थोड़ा सा ध्यान देने की बात है, लोग ध्यान नहीं देना चाहते चीज़ों पे।
बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन करिए। वन आवर में जाओ, ठीक है, फोर आवर में जाओ, रेंज ड्रॉ करो, रेंज का ब्रेकआउट हो, एक टाइट स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो and then you can ride it, right. और यहाँ पे हो क्या सकता है वर्स्ट के सिनेरियो में, ये बता दूँ आपको, सब चीज़ें बतानी ज़रूरी है ना, रिस्क भी बताना ज़रूरी है क्योंकि ये चार्ट है, चेंज होता है घंटे घंटे में। सो अगर यहाँ पे ये नहीं ब्रेक कर पाता, एक डिविएशन भी लेके आता है, तो this is the area to look for. या तो सपोर्ट पे खरीदना या तो ब्रेकआउट पे खरीदना, बीच में कभी मत फंसना। तो ये थी वीडियो, आई होप पसंद आई होगी, आई होप कुछ सीखा होगा आपने। सबसे इंपॉर्टेंट डेटा पता है क्या था यहाँ पे जो लोगों को बताना ज़रूरी था, एक नवंबर वाला चार्ट और एक ये चार्ट कि सिर्फ न्यूज़ काम नहीं करती, और एक ये चार्ट जो बता रहा है कि ग्रीड हो या फियर हो। अब यहाँ पे फियर की बात करें, यहाँ पे देखो bitcoin को आप, ठीक है, फियर में आ गया था, सत्ताईस परसेंट आ गया, यहाँ पे आ गया था फियर में। अब बंदा बोले भाई मैक्स फियर में खरीद लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ले भाई मैक्स फियर में खरीद, पचास परसेंट और डाउन, मार्केट यहाँ पे गिर जाएगी। तो सिर्फ इस चीज़ को नहीं, चार्ट को सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका माइंडसेट अभी भी ऐसा है कि चार्ट काम नहीं करता, तो शायद अगले बुल रन में माइंडसेट ठीक होगा और उससे अगले बुल रन में पैसा कमा पाओगे। तो अभी ठीक कर लो अपना mindset. All the best to you. A I low cap के बहुत सारे चार्ट्स, मीम कॉइन के बहुत सारे चार्ट्स, मीम कॉइन की लिस्ट मैं आपको दूंगा TWITTER पे, ठीक है, और TELEGRAM पे, तो नीचे दिए गए लिंक से ज्वाइन कर लो। और जो लोग इतने टाइम से फॉलो कर रहे हैं ना, वो इतने स्मार्ट हो चुके हैं, कम्युनिटी इतनी स्मार्ट हो चुकी है, उनको वीडियो बना के दो, वो अपनी वॉच लिस्ट बनाते हैं। एक एक हफ्ते पहले जो ब्रेकआउट बना बताया होता है ना, वो भी कैच कर लेते हैं। So it is all about trust. आपने कुछ सीखा तो फॉलो ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं दोबारा अगली वीडियो में। See you again, take care.